Your future is created by what you do today, not tomorrow. मतलब आपका जो भविष्य है, लोग अक्सर भविष्य को लेकर के चिंतित रहते हैं, वो उससे बनता है कि आप आज क्या कर रहे हो, कल आपने क्या किया था, पहले आप कितने अच्छे थे, इससे कोई मतलब नहीं है। नमस्कार साथियों, मैं राजकुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने परिवार PVRstudy में। तो प्रिय छात्रों, जैसा कि आप सभी के लिए एक विशेष बैच चल रही है, मैथ की स्पेशल क्लास Basic Maths, ये सभी छात्रों के लिए है। चाहे आप अध्यापक बनना चाहते हैं, आप बड़े अधिकारी बनना चाहते हैं, आप आर्मी में जाना चाहते हैं, पुलिस में जाना चाहते हैं, मतलब कुछ भी करना चाहते हैं, अगर आपको मैथ नहीं आती है, कई रीजन हो सकते हैं। हो सकता है स्टार्टिंग में आपने ना पढ़ा हो, या फिर ये भी हो सकता है आपका इंटरेस्ट ना रहा हो, या फिर कुछ और भी रीजन हो सकते हैं। तो वो सब कुछ भूल करके अब हम लोग मैथ सीखेंगे। आज पढ़ेंगे, आपका जो ये बैच चल रही थी उसका आज पार्ट नंबर 14 है। आ, यहाँ तक दिख रहा है ना? देखिए आज कौन सा है, पार्ट 14 है। और हम सभी स्टार्ट किए थे नंबर, क्योंकि गणित का जो बेस है वो नंबर पे ही डिपेंड है, उसी पर आधारित है। तो नंबर में हम लोग क्या पढ़ेंगे आज, यहाँ पर हम इधर साइड में लिख देते हैं कि आज क्या-क्या पढ़ना है। इधर देखो टॉपिक यहाँ पे, तो यहाँ पे हम हेडिंग डाल दे रहे हैं टॉपिक, आज क्या-क्या पढ़ेंगे। जैसे कि आ, मार्कर मुझे लग रहा है बहुत कम चल रहा है। इमेजिनरी नंबर और complex number, even number, odd number. Sir इसमें इंक डाल दीजिएगा। तो ध्यान दीजिए, सबसे पहले हम बात करेंगे कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में, कम से कम 10 या 15 बोल। ध्यान दीजिए, यहाँ पे आप सभी लिखिए फटाफट, टाइटल लिखिए, क्या लिखेंगे, कॉम्प्लेक्स नंबर। अब काफ़ी लोग परेशान हो रहे हैं कि ये इंग्लिश में लिख रहे हैं, मुझे तो आती नहीं, ये कौन सी भाषा है भैया, हम तो हिंदी जानते हैं, यूपी वाले हैं, बिहार वाले हैं। तो बिल्कुल टेंशन मत लो भाई, बंगाल वाले और आसाम वाले को भी मत भूलो, दोनों लैंग्वेज लिखेंगे। कॉम्प्लेक्स नंबर को साथियों बोलते हैं समृद्ध संख्या। देखो मैं सही लिखा हूँ ना, ऐसे ही बोलते हैं ना, समृद्ध संख्या ना। तो ये क्या होता है, इसके बारे में आप सभी ध्यान से देखिए। कॉम्प्लेक्स नाम से कुछ चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं अगर आप इंग्लिश थोड़ा बहुत जानते हो। हिंदी में तो फिलहाल कम समझ में आएगा, या हिंदी में भी आप समझ सकते हो। देखो यहाँ पे लिखा है सम्मिश्र, जो लोग हिंदी पढ़े हैं संधि वगैरह उनको पता होगा। देखो मिश्र ना, आपने पढ़ा था मिश्रित भिन्न, मैंने आपको बताया था ना मिक्सचर जिसे जानते हो, मतलब कोई भी वस्तु में ढेर सारी चीज़ें मिला दी जाएं तो उनको क्या बोलते हैं, मिक्सचर ना। अब देखिए यहाँ पे समझिए कैसे।
सम्मिश्र, दो चीज़ों का मिक्सचर तरह लग रहा है ना। तो इसको पहले आप लोग एग्जाम्पल से समझ लीजिए, फिर आपको बताते हैं। कुल मिला के इसमें हमें यह फील हो रहा है कि इसमें दो संख्याओं का क्या है, मिक्सचर है, मिश्रण है। जैसे एग्जाम्पल पहले देख लीजिए आप लोग। आ, कुछ एग्जाम्पल से समझना ज़्यादा बेहतर होगा, परिभाषा ना कहीं पूछा जाता ना कोई मतलब है विशेष रूप से, लेकिन मैं बता दूंगा। जैसे यहाँ पे लिखा थ्री प्लस टू आई। अब आप कहोगे यहाँ पे कौन सा मिक्सचर है, यहाँ पे तो कुछ दिख ही नहीं रहा, दूध चीनी या फिर नमक कुछ अलग तो नहीं लग रहा है, लेकिन है। जैसे अगर हम ये नंबर देखें और ये ये दोनों, वैसे कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ने के पहले आपको रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर आना ज़रूरी है। तो फिलहाल हमें लगता है कि पिछली क्लास में मैंने पढ़ा दिया था, अगर नहीं पढ़ाया था तो आप बता दीजिएगा, कमेंट करिएगा, आपको मिल जाएगा वो, ठीक है। तो रियल नंबर अगर इसकी हम बात करें, ये क्या है, रियल नंबर है। ये क्या है, रियल नंबर है, जिसे बोलते हैं वास्तविक संख्या। क्या बोलते हैं हिंदी में, वास्तविक संख्या। और ये टू आई, ये क्या है आपका इमेजिनरी नंबर है, है ना, जिसे क्या बोलते हैं, काल्पनिक संख्या। तो कुल मिला के ये मतलब है कि वास्तविक और काल्पनिक दोनों को एक में मिला दिया जाता है तो बन जाती है आपकी कॉम्प्लेक्स नंबर या सममित संख्या। तो इसे क्या बोलते हैं, इमेजिनरी नंबर, मतलब कि काल्पनिक संख्या। इसे आप लोग लिख लीजिए जो भी लिखना चाहते हैं, इस तरह से आप इसे समझ सकते हैं। बाकी इसकी डेफिनेशन भी हम आपको लिखवा देंगे। आ, उधर साइड में देखो मैंने लिखा है काल्पनिक, हल्का बाहर निकल गया लेकिन पूरा दिख रहा है, यहाँ पे लिखा है काल्पनिक। तो ये हो गया। इसके बाद अगला हम लोगों को क्या पढ़ना है, आ, रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर तो इसके पीछे के पार्ट थे, वो तो आप सभी जान ही रहे हो, लेकिन मैं थोड़ा सा ये नंबर के बारे में आपको बता देता हूँ, इमेजिनरी नंबर, आखिर ये काल्पनिक संख्या क्या होती है, क्योंकि ये थोड़ा सा अजीब टाइप का लगता है, कई बार समझ में नहीं आता है। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिए। उसके पहले डेफिनेशन बाद में लिखाऊंगा वैसे दोनों की, वास्तविक, काल्पनिक और ये सममिश्र, सबका उदाहरण मैं लिखवा दूंगा, पहले आप यहाँ पे समझ लीजिए, फिर उसके बाद उदाहरण और परिभाषा सब हो जाएगा। जैसे नाम से स्पष्ट है, काल्पनिक संख्या। जैसे कल्पना करिए, इमेजिन करिए कि हम देश के प्रधानमंत्री होते, हम अपने यहाँ के प्रधान बन गए होते तो क्या करते। बहुत से लोग कल्पना करते हैं ना, कल्पनाओं की दुनिया में खोए रहते हैं। कोई भी ड्रीम है कि हम बड़े होके आईएएस बन जाएंगे, तैयारी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो फिर ये करेंगे वो करेंगे, ये सब क्या होती, कल्पनाएं होती एक प्रकार से। तो कुछ ऐसा ही है यहाँ पर आप देखिए समझिए, लेकिन ये मैथ है तो यहाँ पर उससे तो कुछ अलग होगा ही, सेम टू सेम वैसे तो होगा नहीं। तो काल्पनिक संख्या में यहाँ पर आप इधर साइड में देखिए, काल्पनिक संख्या मतलब इमेजिनरी नंबर। इसका जो रूप होता है, अगर आप कहीं भी देखोगे, ढूंढोगे तो आपको मिलेगा आई का स्क्वायर इक्वल माइनस का वन, या फिर जो आप सिंपल में अभी तक पढ़ते आए हो, इधर से स्क्वायर जब हटेगा तो इधर क्या हो जाएगा, वर्गमूल लग जाएगा और ये हो जाएगा इतना। ये इसका एक प्रकार से क्या है, मुखौटा है। बस इतना समझ लो कि कहीं भी अगर आपको काल्पनिक नंबर दिखाना है तो आप इस तरह से दिखा सकते हो, दोनों में से कोई भी दिखा सकते हो। और ये तो आपको कुछ समझ में आया नहीं होगा ये आई क्या है और ये क्यों लिखा गया, कैसे क्या। तो अगर इसकी गहराई में जाएंगे तो बहुत बड़ी कहानी है। हम पढ़ रहे हैं Basic Maths, तो हम इतना ज़्यादा गहराई में जाने वाले नहीं, नहीं तो फिर ऊपर से उड़ने लगेगा, समझ में आएगा नहीं। तो उतना ही पढ़ेंगे बस जितना हमें यहाँ पे ज़रूरत है। देखिए इनके अगर हम कुछ और भी एग्जाम्पल देखें तो जैसे मान लो अंडर रूट माइनस का पच्चीस, ये भी क्या आपका एक प्रकार से काल्पनिक नंबर है। यहाँ से ये समझ में आ रहा है, देखो एक चीज़, आई सिंबल है किसका, काल्पनिक नंबर का या इमेजिनरी नंबर का सिंबल है आई। तो यहाँ पर ये समझ में आ रहा कि अंडर रूट के अंदर माइनस वन होना चाहिए, बस वही क्या है, काल्पनिक नंबर। तो कुछ लोग कहेंगे कि इसमें तो बता रहे हो, इसमें वन कहाँ है, इसमें भी है लेकिन आपको दिख नहीं रहा है। देखो कैसे, इसको हम ऐसे कर सकते हैं कि नहीं, इसको हम लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव और इंटू ये माइनस का वन भी तो लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं क्योंकि माइनस का वन इसमें गुणा करोगे तो पच्चीस हो जाएगा। भाई ये क्या एक प्रकार से ऊपर का छत है, इसके अंदर में आप कुछ भी करो सब वो तो एक ही छत के नीचे। लेकिन कुछ लोगों को अगर इसमें भी अपच हो रही नहीं समझ में आ रहा है तो वो ऐसे भी कर सकते हैं, इसको अलग कर दो और इनको भी अलग कर दो भाई, ये लो, ये भी तो वही हुआ ना। इस तरह से आप यहाँ से समझ गए, इसका क्या हो जाएगा, वर्गमूल आराम से आ जाएगा, चूंकि ये परफेक्ट रूट नंबर है, मतलब पूर्ण वर्ग संख्या है, तो इसका तो पाँच हो जाएगा। लेकिन जो माइनस का ये वन फंस रहा है ये क्या है, आप यहाँ देखो इधर, ये आई इसका मान है ना, तो आप यहाँ पे आई लिख सकते हो ना। तो कुल मिलाकर के समझ में आ गया फाइव आई क्या है, एक इमेजिनरी नंबर है, एक काल्पनिक संख्या है। यानी यहाँ पर जो मैंने लिखा था वही यहाँ भी है, बस इसका थोड़ा अपग्रेड फॉर्म है, ऐसे मान लो, मतलब नई अपडेट। तो दिख रहा नीचे तक ना, इसको लिख लीजिए। और अगर आप इस video को यूट्यूब पे देख पा रहे हैं तो PVRstudy इलाहाबाद के चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस करिए, जिससे कि आप डेली पढ़ पाएँ और ऐसे आसानी से घर बैठे सीख पाएँ। अगर आप फेसबुक पर इस video को देख पा रहे हैं तो PVRstudy फेसबुक पेज को फॉलो करें, इंस्टाग्राम, ट्विटर जहां भी है, हर एक प्लेटफॉर्म पर एक ही नाम है, PVRstudy। माननीय प्रधानमंत्री जी कहते हैं ना, एक देश एक टैक्स, सुने हो ना, एक देश एक चुनाव, तो बस वैसे ये एक ही क्या है चैनल है, जो कि प्लेटफॉर्म कोई भी हो नाम वही है। आप अनअकैडमी पर भी PVRstudy को फॉलो कर सकते हो, वहाँ भी नाम वही है। बहुत से छात्र कमेंट करते हैं, मैसेज करते हैं कि आप इंस्टाग्राम पे क्या नाम से है, ट्विटर पे क्या है, तो भैया हर जगह नाम वही है, कहीं भी नाम में कोई बदलाव नहीं है, तीन ही यही वर्ड लिखना है, PVRstudy।
तो ये आपका हो गया। इसके बाद इसमें हमें जो पढ़ना बहुत आसान आसान है, लेकिन कुछ लोगों को अभी भी इसमें समझ में नहीं आया होगा, तो हम थोड़ा और भी एग्जाम्पल उनको बता देते हैं। जैसे देखिए इसमें आप और भी बहुत सारे नंबर ले सकते हो, कोई भी नंबर ले लो। जैसे मान लो कि हमने अभी एक दूसरा नंबर ले लिया, अभी आसान आसान ही करेंगे क्योंकि अगर शुरू से ही कठिन ले लेंगे तो फिर आप लोग गड़बड़ाने लगेंगे, समझ में आएगा नहीं। और हाँ, एक चीज़ और है, मैथमेटिक्स में लोग कहते हैं बड़ी नींद आती है, जैसे पढ़ते हैं नींद बहुत अच्छी आती है, ये नींद से ज़्यादा काम करती है ना मैथ। एक्चुअली क्या होता है, जब हमें चीज़ें समझ में आती हैं तब तो मज़ा आता है, फिर नींद आती भी नहीं है अगर मैथ समझ में आती तो। लेकिन जब नहीं समझ में आती है तो बहुत अच्छी नींद आती है। तो अगर आप छोटे छोटे टॉपिक करोगे, स्टेप बाय स्टेप करोगे तो नींद नहीं आएगी। और बाकी अगर आप समझ कम रहे हो और कर कुछ और रहे हो तो फिर नींद आएगी बहुत अच्छी, फिर मज़ा नहीं आएगा। इसको भी हम ऐसे कर सकते हैं 625, और इसको जैसे अभी मैंने बताया था 625 अगर चाहो तो इसका वर्गमूल आप निकाल लो इतने का, इसको तोड़ लो अच्छे से, अलग अलग ही कर लो, ये इसका हो जाएगा 25 और ये आई हो गया तो 25 आई हो गया। ये क्या है, इमेजिनरी नंबर है। नीचे हमें लग रहा है आप लोगों को नहीं दिख रहा है तो इसको चलो हम थोड़ा सा आगे कर देते हैं, दिख तो ऐसे रहा ही है फिलहाल, इधर साइड में कर लेते हैं, इसको मिटा देते हैं। आप सभी को समझ में आ गया कि आई स्क्वायर जो है वो क्या होता है, वन माइनस वन के बराबर होता है। तो इसको हम यहाँ ऊपर साइड अगर लिखें तो ऐसे लिख सकते हैं 625 और ये अंडर रूट माइनस का वन। 625 का वर्गमूल क्या होगा, 25 होगा, क्योंकि 25 का वर्ग 625 होता है। और ये इसकी जगह पे आई लिख सकते हो, गुणा कर लो एक लाइन और बढ़ के 25 आई। क्यों हो गया, क्योंकि जो कहाँ गया ये, इसका मान आई होता है ना, अभी स्टार्टिंग मैंने लिखा था, तो ये आपका हो गया। तो अगर आपको समझ में आ गया तो आप सभी जल्दी से कमेंट करके बताइए, और ये क्लास बहुत बड़ी हो जाएगी, वीडियो हमारी कोशिश है कि छोटी-छोटी ही रहे, तो इसको यहीं पे एंड करते हैं। आप सभी क्लास को पूरा देख लिए हैं, कैसे लगा कमेंट करके अपने विचारों को ज़रूर बताना। मिलते हैं फिर अगली क्लास में, बहुत बहुत thank you आपको। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना जिससे कि आपको अगली क्लास भी मिल सके और आप आराम से घर बैठे सीख सको। जय हिंद।